सब्सक्राइब कीजिए सिंपल एंड इजी क्लासेस को और स्टडी से जुड़ी अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाइए।
Hello viewers, welcome to simple and easy classes. आज की वीडियो रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के बीएड के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास होने वाली है। आपको बता दें कि स्टूडेंट्स लंबे समय से मार्कशीट जारी होने के लिए मांग कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उनकी मांग पूरी नहीं की गई है और मार्कशीट अभी तक जारी नहीं की गई है। इसीलिए बहुत से स्टूडेंट्स अभी भी बार बार जाकर रोहिलखंड यूनिवर्सिटी में ये मांग कर रहे हैं कि आपकी मार्कशीट जारी की जाए। तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि आपकी मार्कशीट कब तक जारी की जा सकती है। साथ ही साथ मार्कशीट इसलिए भी जारी करने की मांग की जा रही है क्योंकि शिक्षक भर्ती के लिए जल्द ही नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि शिक्षक भर्ती निकल सकती है। तो वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ कि शिक्षक भर्ती कब निकलने वाली है। इसीलिए अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। और अगर आपने अभी तक अपने अदर फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर नहीं किया है तो अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दें और वीडियो पर अंत तक बने रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बारह हज़ार छात्रों को एक महीने बाद भी जारी नहीं हो हो सकी मार्कशीट। रोहिलखंड विश्वविद्यालय अब तक करीब बारह हज़ार छात्रों को बीएड की मार्कशीट उपलब्ध नहीं करा सका है, जबकि विश्वविद्यालय ने 21 नवंबर तक छात्रों को बीएड की मार्कशीट उपलब्ध कराने का आश्वासन दिया था। छात्रों का कहना है कि मार्कशीट न मिलने से तमाम प्रतियोगी प्रतियोगिताओं में सॉरी प्रतियोगी परीक्षाओं में शामिल नहीं हो पा रहे हैं। बीएड का रिजल्ट जारी होने के बाद भी मार्कशीट न मिलने का मामला छात्रों ने उठाया तो विश्वविद्यालय ने यह आश्वस्त किया था कि 21 नवंबर तक बीएड की मार्कशीट जारी कर दी जाएगी। बीएड की मार्कशीट बीएड के हज़ारों छात्र इसलिए भी परेशान थे क्योंकि उस समय शिक्षक भर्ती के लिए टीजीटी और पीजीटी के फॉर्म भरने की आखिरी तारीख 27 नवंबर निर्धारित थी। छात्रों ने विश्वविद्यालय के कुलपति डॉ के कुलपति केपी सिंह और परीक्षा नियंत्रक संजीव कुमार का घेराव करते हुए बीएड का रिजल्ट जल्द से जल्द घोषित करने की मांग की थी। हालाँकि बाद में टीजीटी और पीजीटी परीक्षा शिक्षक भर्ती निरस्त हो जाने से मार्कशीट के लिए भटक रहे छात्रों को घोषित रिजल्ट होने से कुछ राहत मिल गई थी, मगर अब तक इन छात्रों की मार्कशीट मिल नहीं पाई है। आपको बता दें कि रिज़ल्ट पहले ही जारी कर दिया गया था बीएड का, लेकिन मार्कशीट जल्द जारी करने का आश्वासन दिया गया था और अभी तक मार्कशीट जारी नहीं की गई है। लेकिन छात्रों ने मांग की है तो हो सकता है कि आपकी मार्कशीट बहुत ही जल्दी जारी कर दी जाए। इसीलिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जैसे ही आपकी मार्कशीट जारी की जाएगी, आपको वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। शिक्षक भर्ती के लिए जल्द ही फिर से सूचना जारी होने की संभावना। छात्रों का कहना है कि दिसंबर के अंत तक टीजीटी और पीजीटी के भर्ती फॉर्म निकलने की फिर से संभावना है। शासन ने इसकी सूचना जारी कर दी तो बीएड की मार्कशीट ना पाने वाले छात्र, हज़ारों छात्रों के सामने फिर से दिक्कत खड़ी हो जाएगी। छात्रों का कहना है कि विश्वविद्यालय प्रशासन ने बीएड की मार्कशीट जल्द ना दी तो जल्द ही आंदोलन किया जाएगा। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएँ कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching my video.